नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि फ्राइडे को थोड़ा अंकों के पे बात और थोड़ा स्टैटिस्टिक्स की बात करेंगे। आज थोड़ा bharat jodo yatra की बात कर लें। एक Congress की तरफ से भी कहा जा रहा है, बाकी लोग भी कह रहे हैं कि ये प्योरली, कोई कह रहा है bharat jodo yatra है, हेमंत बिस्वा शर्मा साहब जो BJP के हैं वो कह रहे हैं कि इसको तो पाकिस्तान में होना चाहिए, इत्यादि इत्यादि। और इसको राहुल गांधी खुद कह रहे हैं कि हम इसको एक आम आदमी से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, इसलिए हम इसको लोगों के बीच जा रहे हैं, लोगों से मिलेंगे, हम डेढ़ सौ दिन लगातार चलेंगे। लेकिन क्या आपको लगता है कि ये केवल आ, केवल सामाजिक, केवल आ, एक चीज को हिंदुस्तान को समझने के लिए यात्रा है? जैसे मैं देख पा रहा हूं, मेरे हिसाब से ये इन सारी चीजों के बाद होने के बाद भी इसका अंडर करंट या इसके अंडरटोन जो है वो सियासी है। और वो मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये कोई नई बात नहीं है। हालांकि कुछ लोग अब आ गए हैं और ये कह रहे हैं कि ये तो प्रशांत किशोर का प्रिस्क्रिप्शन था, उन्होंने कहा था कि इस तरह का एक वो करना चाहिए। कोई भी प्रिस्क्रिप्शन रहा हो, 2014 में अगर प्रशांत किशोर जी ने कई प्रिस्क्रिप्शन दिए थे, चाहे वो चाय पे चर्चा हो, चाहे वो इस तरह के जो बहुत से बहुत से प्रिस्क्रिप्शन दिए थे, तो उन सारे प्रिस्क्रिप्शन के बाद चौकीदार, मैं भी चौकीदार और ये सब जो प्रिस्क्रिप्शन थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर प्रिस्क्रिप्शन किसी भी का भी हो, लेकिन असली माने तो यह है कि कौन इसको चल रहा है, who is walking the talk. इसका सियासी मतलब मैं इसलिए समझाना चाह रहा हूं कि देखिए, मैं सिर्फ इस समय Congress की बात कर रहा हूं। चंद्रशेखर जी ने जब 83 में भारत यात्रा की थी, बड़ी पद यात्रा थी, इंडिविजुअल कमिटमेंट था, पार्टी कोई पीछे नहीं खड़ी थी, बड़ी बात थी, और उसकी जो गुडविल होती वो जरूर मिली चंद्रशेखर जी को, ऐसा नहीं है पूरे जीवन भर उसकी गुडविल उनके साथ रही। लेकिन 83 में जब वो यात्रा कंक्लूड हुई और उसके बाद जब 84 में चुनाव होने थे तो इंदिरा गांधी जी की हत्या हो गई, और वो हत्या हो जाने के बाद जो जो सहानुभूति उमड़ी उससे राजीव गांधी को अनप्रेसिडेंट मैंडेट मिला। तो शायद उसका सियासी महत्व इन टर्म्स ऑफ सीट वो इंपैक्ट नहीं हो पाया, क्योंकि ऐसी ऐसी बात हो गई थी। जैसे अगर हाल के दिनों में कह लीजिए सारा कुछ BJP के अगेंस्ट था, मेरे हिसाब से आज भी मैं उस पर कायम हूं। 2019 का बालाकोट और पुलवामा को जिस तरह से हुआ और जिस तरह से BJP ने उसको इनकैश किया, उससे वहां से मामला पलट गया। मैं दो यात्रा को जल्दी से बता दूं। आंध्र प्रदेश में अगर आपको याद हो, राजशेखर रेड्डी साहब ने एक पदयात्रा की थी और उसके बाद उनके लड़के जब उनकी मृत्यु हो गई तो जगन मोहन रेड्डी की अगर आपको याद हो, वो 4 6 8 बहुत लंबे समय तक वो पदयात्रा पे रहे थे, पूरे आंध्र प्रदेश की खाक छानी थी उन्होंने और उसके फल मिले। आज अगर जहां जगन मोहन रेड्डी हैं उसका एक बड़ा कारण वो पदयात्रा भी है। मैं एक और व्यक्ति का नाम इसलिए ले ले रहा हूं कि जिसका एक्सपेरिमेंट था, जो लोग जल्दी भूल जाते हैं, दिग्विजय सिंह। दिग्विजय सिंह अगर आप सबको याद हो तो 2003 में जब वो इलेक्शन हारे तो उन्होंने एक और प्रतिज्ञा की। उन्होंने प्रतिज्ञा ये की कि मैं 10 साल तक सियासी राजनीति में नहीं रहूंगा। सियासी राजनीति मतलब ये इलेक्शन में खड़े होना, ये करना, या मैं किसी को, और उन्होंने उसको निभाया भी। 2017 में उन्होंने एक नर्मदा परिक्रमा पदयात्रा की थी और ये ध्यान रखिए 2013 से लगातार BJP मध्य प्रदेश में सत्ता में थी। उन्होंने नर्मदा परिक्रमा पदयात्रा की। 2017 में मोदी जी ऑलरेडी सत्ता में आ चुके थे। वो पदयात्रा उनकी करीब एक सौ बानवे डेज, एक सौ बानवे दिन की चली, तो करीब 3300 किलोमीटर की। और उसमें जो मध्य प्रदेश की टोटल 230 सीट हैं, उसमें से करीब 110 सीट से होके वो यात्रा गुजरी भी थी और उसके परिणाम Congress के पक्ष में बहुत अच्छे रहे। अब जरा इसकी बात कर लें, ये जो bharat jodo yatra हो रही है, bharat jodo yatra मूल रूप से 12 स्टेट से होके गुजर रही है। तमिलनाडु, केरल, तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और जम्मू कश्मीर। मैंने एक चार्ट साथ में बनाया है। वो चार्ट इसलिए बनाया है कि जरा आपको उससे फिर आसानी हो जाएगी चीजें समझने के लिए। पहले जो ए, ए कैटेगरी या कह लीजिए या चार्ट ए जिसको बोलें, उसमें तमिलनाडु, केरल और तेलंगाना है। यहां पे कुल सीटें जो है, कुल सीटें 76 हैं। उस 76 में BJP की केवल 4 सीट है, मात्र 4 आउट ऑफ 76, और Congress की 26 सीट्स हैं। और इन तीनों जगह पे तमिलनाडु, केरल और तेलंगाना में या तो यूपीए की कहीं सरकार है या नॉन मतलब ऑपोजिशन की सरकार है। यहां पे BJP की सरकार कहीं पे भी नहीं है। अब ये तो मैंने आपको बता दी टेबल ए की बात। अब बात कर लें हम लोग टेबल बी की। टेबल बी में कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, इन, इन 9 स्टेट में कुल मिला के 245 सीट, 245 एमपी की सीट, और BJP की इस 245 में 183 सीट्स हैं, 183। और Congress की इस 245 में सिर्फ 12 सीट हैं, और उस 12 में से भी 8 सीट पंजाब से आ रही हैं। तो अगर पंजाब के सीटों को हटा दें तो मात्र 4 सीट हैं आउट ऑफ 232, मात्र 4 सीट। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये, ये, ये यात्रा का रूट है। तो जिसको ये कह रहा है ना कि वो वहां हिमाचल क्यों नहीं जा रही, वो ये जरा समझिए, वो उन जगहों पे जा रही है जहां पे Congress का एक समय दबदबा था, Congress का स्ट्रांग होल्ड था, लेकिन आज Congress बाहर है। ये उन जगहों से होके गुजर रही है। अब एक चीज और समझिए, वो जो 3 राज्य मैंने ऊपर बताए थे उसमें जहां पे 26 सीट है, Congress के कुल 52 सीट्स में से 50% सीट इन 3 राज्यों में आई थी। ये एक है। दूसरा, जो 9 राज्य हैं जिनकी मैं बाद में टेबल बी की जो बात है उसमें BJP की जो टोटल सीट है 303 सीट, उसकी 60%, मतलब 183, 60% केवल इन 9 राज्यों से आ रही है, बाकी 40% में पूरा देश है। अब जरा एक और चीज समझ लीजिए, अब मैं स्टेट वाइज आपको कर लूं। तमिलनाडु में मुझे नहीं लगता है कि वहां कुछ भी, अ, BJP या एनडीए की दाल गलने, गलने वाली है, क्योंकि उसके प्रमुख रूप से दो कारण, एआईडीएमके जो एनडीए में BJP का साथी है उसकी अपनी कला बहुत है और इस समय आपस में खींचतान चल रही है, तो वहां कुछ होने वाला नहीं है। स्टालिन राहुल गांधी के साथ बिल्कुल ठीक से खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, वो उसको दिखा भी रहे हैं, कह भी रहे हैं, तो मुझे तमिलनाडु में मुझे नहीं लगता है कि BJP कुछ भी कर पाएगी। अब बात आती है केरल की। केरल में जो खींचतान है वो यूपीए और कम्युनिस्ट, मतलब Congress और कम्युनिस्टों के बीच में है। 2019 में ये जरूर है कि BJP को 13% वोट मिले थे, वो 15 सीट पे लड़े थे, लेकिन एंड ऑफ the day वहां उनको कोई सीट मिली नहीं थी। तो ये एक, एक स्थान पे मुझे नहीं लगता है कि वहां पे कोई बहुत मेजर चेंज होने वाला है। Telangana, no, Telangana is one state जहां पे चंद्रशेखर राव बहुत एग्रेसिव हैं, विपक्ष की राजनीति को बनाने के लिए पिछले 1-2 साल से वो मतलब फोर फ्रंट में हैं। वहां की जो टोटल सीट्स हैं, वहां की टोटल सीट है तेलंगाना की 17, मतलब तेलंगाना में जो, अ, 17 सीट हैं उसमें से चंद्रशेखर राव साहब के पास 9 सीटें हैं, BJP के पास 4, Congress के पास 3 और एआईएमआईएम के पास 1। वहां पे BJP सब, सब सीटों पे लड़ी थी। अब थोड़ा सा एक चांस ये देखना होगा कि जो, अ, टीआरएस है, चंद्रशेखर राव की जी की जो पार्टी है, वो इस समय ऑपोजिशन यूनिटी की के लिए बहुत, अ, वो है और ईमानदारी से लग रहा है, वो च-, हर एक से मिल रहा है कि एक होना चाहिए। सिर्फ बात वहां पे यह है कि अगर वहां उनका Congress से कोई भी सेटलमेंट हो जाता है तो ये तय बात है कि BJP की 4 से भले ही 3 सीट हो जाएं लेकिन 5 नहीं होंगी, और अगर अलग-अलग लड़ते हैं तो अब 4 से कितनी सीटें वो BJP बढ़ेगी या कम होगी ये अभी बहुत आसान नहीं है कहना। अब हम लोग आते हैं कर्नाटका। कर्नाटका में इसलिए मैं, मैं बोल रहा हूं कि कर्नाटका में, में एक बड़ी स्टेट है, कुल 28 सीटें हैं जहां पे BJP की 25 सीटें हैं और BJP का पिछली बार वोट परसेंट 51.38% था, Congress की एक सीट 31.88% और जनता दल एस जो देवेगौड़ा साहब वाली जो जनता दल है उसकी 9.67% के साथ एक सीट थी। यहां पे आप देख लीजिए, यहां पे मेन दिक्कत क्या है कि येदियुरप्पा साहब की यहां लीडरशिप है, उनको चीफ मिनिस्टरशिप से हटाया तो उनको पार्लियामेंट्री बोर्ड में कहीं एडजस्ट करना पड़ा, लेकिन जो उनके पीछे एक तमगा लगा हुआ है, उनके पुराने केसेस उनके पीछे हो रहे हैं, वो कितना इफेक्ट करेंगे ये जरा देखने वाली बात होगी। ये भी फैक्ट है कि Congress और जेडीएस ने पिछला 2019 का इलेक्शन साथ मिलकर लड़ा था, लेकिन वहां वो कुछ ऐसा नहीं कर पाए थे। लेकिन इस समय वहां पे दो चीजें हैं, Congress के थोड़े चांस इसलिए रख-, से दिखते हैं कि एक तो सीतारमैया उनके पास हैं जो एक बड़ा चेहरा है कर्नाटक की राजनीति का, और वहां डी शिवकुमार हैं जो संसाधनों की कमी नहीं होने देंगे जैसा लगता है। और एक और ध्यान रखिएगा कि कर्नाटक में सरकार Congress और जेडीएस की थी जिसको तोड़ के फिर BJP की सरकार बनी है, तो वो कोई नेचुरल फर्स्ट चॉइस के साथ नहीं बनी थी, तो वहां पे उसकी सिमरिंग, अंदर का डिस्कंटेंटमेंट, एंटी इनकम्बेंसी कितनी होगी ये आने वाला समय बताएगा। Congress ये BJP के लिए 25 सीट पे मेंटेन रखना बहुत आसान नहीं है मेरे हिसाब से। अब आ जाते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में 48 सीट, यूपी के बाद सबसे बड़ी स्टेट, BJP की 23, 27.84, शिवसेना 18, 23.50, एनसीपी 4, 15.66%, इंडियन नेशनल Congress 1, 16.41%, एआईएमआईएम और इंडिपेंडेंट के पास एक एक। अब यहां पे असली टेस्ट तो मेरे हिसाब से Congress से ज्यादा उद्धव ठाकरे साहब का है कि ये वहां पे अब प्रूफ करना है कि असली शिवसेना कौन सी, शिंदे साहब वाली शिवसेना जो अभी तो मुख्यमंत्री हैं, या उद्धव ठाकरे की शिवसेना। उद्धव ठाकरे साहब ने बहुत क्लियर कर दिया है कि वो एमवीए में है और एमवीए के साथ ही वो इसको चुनाव इसमें लड़ेंगे। अब एमवीए के पास इस समय अगर देखिए तो एनसीपी के पास 4 सीट और Congress के पास 1 सीट, इस 5 को बढ़ा के वो कहां तक पहुंचेंगे, लेकिन ये तय बात है कि ये सीटें बढ़ेंगी, इसमें इसमें कहीं कोई if and but नहीं है। अब हम आ जाते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में 29 सीट, 29 सीट में BJP के पास इस समय 28 सीट है और Congress के पास 1, और BJP ने ब्रूट मेजॉरिटी के साथ जीती थी, 58% वोट मिले थे उसको, और ये तब मिले थे जब उससे पहले मध्य प्रदेश में Congress की सरकार बन चुकी थी, विधानसभा का इलेक्शन जीत चुके थे, उसके बाद ये वापस 58% के पास के साथ आई थी। अब यहां पे एक चीज देखना ये होगा कि दिग्विजय सिंह और कमलनाथ जी का तालमेल कितना चलता है। ज्योतिरादित्य सिंधिया आप BJP में पहुंच गए हैं तो क्या उससे कुछ BJP के इंटरनल जो जो भी उनकी पावर पॉलिटिक्स है उसमें क्या कोई फर्क पड़ेगा। शिवराज सिंह चौहान से इस समय जो प्रेजेंट हाई कमान या हम दो जो हैं वो बहुत कंफर्टेबल नहीं हैं, क्योंकि तभी उनको किना, किनारे किया गया है बहुत से राष्ट्रीय पदों से, और वो कितना इनके साथ तालमेल करते हैं वो देखने वाले बात होगी। यहां पे अगर आप अच्छा, यहां पे एक एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहां पे विधानसभा का इलेक्शन लोकसभा से पहले होगा, तो मध्य प्रदेश में भी एक देखने वाली चीज ये होगी कि ये Congress यहां कैसा परफॉर्म करती है, क्योंकि पिछली बार सरकार बनाने के बाद एक सीट आई थी, ये देखने वाला होगा। तो ये मैं मध्य प्रदेश में बहुत इस समय जैसी हालात हैं बहुत उम्मीद नहीं कर रहा हूं। अब हम लोग आ जाते हैं राजस्थान में। राजस्थान में 25 सीटें हैं, BJP पिछली बार 24 सीट और उस 24 और एक उसका सहयोगी दल जीता था और 59% वोट उसको मिले थे। और राजस्थान में भी वही कहानी थी, विधानसभा इलेक्शन के बाद Congress की सरकार बनी थी, अशोक गहलोत चीफ मिनिस्टर थे, कॉम्पिटेंट चीफ मिनिस्टर। अब इस समय क्या होगा ये देखना इंपॉर्टेंट, और यहां पे भी विधानसभा इलेक्शन लोकसभा से पहले होंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो भी कहे अशोक गहलोत क्या जो पिछले 5 साल हैं राजनीति के, जो जिस तरह से उन्होंने किया उसमें एंटी इनकम्बेंसी जितनी हो, लेकिन एक से सीटें बढ़नी चाहिए। और वहाँ का एक थोड़ा पावर स्ट्रगल इंटरनल वहाँ पे भी चल रहा है, वसुंधरा राजे जी और BJP में जो इस समय हम दो हमारे दो के जो छोटे नेताजी हैं उनके बीच में। अब उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश तो हरदम से एक मतलब वो स्टेट जहां ये कहता है कि मैं हमने सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्री दिए, BJP 62, बीएसपी 10, सपा 5, Congress 1, जबकि आज वस्तुतः 16 सीटें बाहर थीं, लेकिन अब 14 ही रह गई हैं क्योंकि 2 सीटें आ, मेरे हिसाब से समाजवादी पार्टी ने गिफ्ट की हैं BJP को। लेकिन इन सबके बाद एक चीज़ ये ध्यान रखने वाली है कि रिसेंट जो विधानसभा के इलेक्शन हुए हैं वहां पे समाजवादी पार्टी को 37% वोट मिले हैं, 37% वोट। अब यहाँ पे Congress का कोई, Congress को दो ढाई परसेंट या 3% वोट मिले हैं, उनके 2 एमएलए हैं, Congress का कोई यहाँ बहुत कुछ स्टेक पे नहीं है। लेकिन Congress और एसपी अगर साथ आते हैं तो क्या फर्क होगा, क्योंकि बीएसपी को मोरलेस लोग ये मानते हैं कि वो कहीं ना कहीं वो BJP के, के रास्ते में नहीं खड़ी होगी, अगर उसके विरोध में भी नहीं खड़ी होगी तो उसके रास्ते में नहीं खड़ी होगी। हरियाणा, हरियाणा के 10 सीट, 10 में 10 BJP की। लेकिन आज की तारीख में बहुत डिसकंटेंटमेंट, किसान आंदोलन जैसे हैंडल हुआ, बाकी वहां जाट आंदोलन मतलब जाटों का जैसे हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि एक, एक संभावना BJP के 10 में 10 सीटें रिपीट करना थोड़ा मुश्किल होगा। कितनी सीटें कम होती हैं देखने आ, आने वाला समय बताएगा। पंजाब एक ऐसी जगह है जहां पे Congress को स-, के लिए थोड़ा टफ है, क्योंकि 13 में से पंजाब में Congress की 8 सीटें थी और आम आदमी पार्टी जिसकी लोकसभा में इस समय 0 सीट है और जो 2024 में अपनी सरकार बनाने की बात कर रहा है और अरविंद केजरीवाल जी प्रधानमंत्री बनने की बात कह रहे हैं, तो 0 से 273 का सफर अगर पूरा करना है तो उसमें पंजाब अहम है, क्योंकि पंजाब में वो रूल कर रहे हैं। तो अगर कुछ पंजाब में गेन होता भी है तो वो BJP का गेन तो शायद मुश्किल है, लेकिन अगर वहां कुछ गेन हो सकता है तो Congress की कॉस्ट पे आम आदमी पार्टी का होगा। जम्मू कश्मीर में मुझे बहुत कुछ उम्मीद नहीं है। एक तो वहां पहले विधानसभा ही के इलेक्शन हो जाए वो बड़ी बात है। 5 सीटें हैं, 5 सीटों में BJP के पास, मतलब जो पिछला इलेक्शन हुआ था उस समय BJP के पास 2 सीटें थीं, मतलब अब एक उसमें से लद्दाख चली गई है तो इसलिए 3, मैं 2 ही बोल रहा हूं, तो वो शायद जम्मू की सीट 2 की 2 रहें। लेकिन इन सारे आंकड़ों से एक चीज स्पष्ट है कि जो एक जो जो मैं फिगर बार बार बोल रहा हूं और जिसको है, BJP की 9 स्टेट में 183 से सीटें कम होंगी। मैं हो सकता है कहूं 83 सीट होंगी, कोई कहे नहीं 182 होंगी, लेकिन कम जरूर होंगी, क्योंकि Congress की इन 9 स्टेट में इस पद यात्रा के, इस bharat jodo yatra के बाद 12 से सीटें 13 होती हैं कि 12 से 120 होती हैं, ये आने वाला समय बताएगा। लेकिन 12 से सीट आगे बढ़ेगी, BJP की सीट 183 से कम होगी। कितना और कैसे ये तो आने वाला थोड़ा अभी और इलेक्शन पास आने दें तो बताना और समझना थोड़ा आसान हो जाएगा। इस हमारे साथ बने रहिए और मैं हर फ्राइडे को आपको थोड़ा स्टैटिस्टिक्स के बहाने इसका एक जनरल आपको देता रहूंगा। Thank you so much, धन्यवाद।